तार्मिक कट्रता ते नसली वित्करे विच उल्जे अजोके समाज नो गुरु तेग बहादर सहब दे जीवन ते मनुखी अधकारां दे रखी ले दिती शहादत तों सेद लेके आपसी प्रेम ते अमन शांती काइम कीती जा सक्दी है डंडीं तिलक जंजो दे रवायत नो ना मन दें वे गुरु तेग बहादर जीने रंग जेब वलों हिंदुआं दे जनेयू जबरी उतारन ते तर्म तबदील करन दा वरोद कीता अते जुल्म अगे ना चुकदिया शहीद हो गए डंडीं असे नौम पात्षा दा शहीदी दिहाडा हर साल बड़ी शर्दा नाल मनों देहां पर सानों गुरु सहबान अते शहीदा दियां कुर्बानिया नो याद रख दियां जबर जुल्म वरोद डट के खड़ना चहीदा है पामे यसे ले अपनी जान वी कुर्बान करने पै जावे डंडीं गुरु तेग बहादर जीदा जनम सोड़ा सो एके नो शेम पात्षा शिरी गुरु हर गोबिंद जीदे कार माता नान की जीदी कुखों अमरत सर विखे होया डंडीं गुरु जी दा बच्पन दा नाम तियाग मल से डंडीं चौदा साल दे उमर वेच है गुरु जी ने मुगला व्रद योद वेच ऐसे बेम साल तेग चलाई के गुरु हर गोबिंद सहब ने उनना नो तेग बहादर केना शुरू कर दिता ते नोम पात्षा दा नाम तियाग मल तों तेग बहादर हो गया डंडीं सोलंसो बती वेच उनना दा विया माता गुजरी जी नाल होया डंडीं सन सोलंसो चताली वेच शेम पात्षा जोती जोत समोन तों पहला गुरु नानक दी गदी दा वारस अपने पोते हर राय सहब नो बना गय तें सन सोलंसो अकाट वेच सत्मे गुरु ने जोती जोत समोन तों पहला गुर गदी अपने शोटे पुतर हर क्रिशन जी नो सोंप दिती डंडीं जेस समे सोलंसो चोंट वेच गुरु हर क्रिशन जी दिल्ली विखे चेचक दी बिमारी नाल सकत बिमार सन तां उनना ने संसार तों जान दा समा देख संगत ने उनना तों अगले गुरु बारें पुछया तां उनना केवल इना ही केहा बाबा बकाला डंडिंग एस पिछों बाबा बकाला वेच बाई पेखी नकली गुरु अपने आपनो अगला गुरु अलान के गदिया लगा के बैठ गए रंडिंग ही दिना वेच प्रस्यद वपारी मखन शा लुबाना दा बेडा सुमुंदरी तुफान वेच केर गया तां इस ओखी कड़ी वेच उसने अरदास कीती के नौमे पात्षा मेरा बेडा बनने लगा दियो मैं तो हडे दार ते सोने दिया पांसो मुरा पेट करांगा मखन शा लुबाना दा बेडा पार लग गया तां ओ मोरा लेके बाबा बकाला पुझा ते हरान रह गया के उत्थे तां बाई व्यक्ति अपने आपनो नौमे गुरु दस रहे सन डंडिंग उसनो एक तरकीब सुझी डंडिंग उसने सारे अखोती गुरुआं अगे दोदो मोरा रख के मथा टेकना शुरू कार देता सिख तरम वेच शिहीदी प्रमप्रा दा रंब करन तों कुल संसार दे लसानी शिहीद अखवोन दा मान पंजमे पात्षा गुरु अरजन देव जी दे हिसे आया है डंडिंग अपने जीवन काल वेच अखोती गुरुआं गुरु अरजन देव जी ने सिख तरम दी उन्तिले जो कारज कीते उन्ना विच्चों सब तों महान ते वलखन कारज शिरी आद ग्रंथ सहब दी संपाधना करना है डंडिंग गुरु अरजन देव जी एस गल नो पली पात जान दे सन के किसे भी तरम जा विचारता दी सिदीमी होंद कायम रखन ले उस तरम दा अपना वक्रा ग्रंथ होना जरूरी है डंडिंग एस ले उन्ना ने 601 विच राम सर सहब दे अस्थान ते छती महा परच्छा दी बानी नो इको जिल्द विच एकठा करके शिरी आद ग्रंथ सहब दे रूप विच सेख तरम अते विचारतारा नो निरनाईक मोड उते पुंचाया डंडिंग उन्ना द्वारा कीते परचार सद का सेख तरम दूर दूर तक फैल गया डंडिंग सेख तरम दे इस वद दे परचार परसार ने मुगल बादशा जहांगीर नो गुरुजी दा वरोधी बना देता डंडिंग शिट्टे वजों मुगल हकूमत ने कोज चूठे कारना नो अदार बना के गुरु अर्जन देव जी नो सोडा सोचे वेच लहोर वेच शिहीद कार देता डंडिंग हर साल गुरु सहब दे शिहीदी पुर्ब मौके खांड पाठ कथा कीरतन कीते जान दे हन ते ठंडे मिठे जल दिया शबीला लाइया जान दिया हन डंडिंग सारा जोर इस देन संगत नो मिठा जल शिकान उते लग जन दा है डंडिंग गुरु जी दे शिहीदी नो अदार बना के कड़ा परशाद ते सैंकड किसमा दे शर्बत बरताद ते जान दे हन पर अफसोस दी गल एह के मिठा जल वरताण वालियां ते शकन वालियां विच्चों बोत्यानों गुरु जी दे समाज प्रती योग दान उन्न दी शिहीदी दे असल कारना सिख फल सफे अते विचारतारा बारे कोई जानकारी जान सरुकार नहीं हुंदा डंडिंग कौम दा अनमोल सरमाया पानी वांग रोड के शिहीदी पुर्ब तो अगले ही देन सब कोज पुला देता जान दा है डंडिंग नितीजा कोज नहीं निकल दा सब कोज शर्दा दी पेट चड जान दा है डंडिंग ए सोचन दे लोड है के गुरु सहब दा शिहीदी पुर्ब मनोन बारे साधा नजरिया किनना को सही है अते साधा हासल की है डंडिंग गुरु अर्जन देव जी दा शिहीदी पुर्ब शब्द गुरु परचार दिवस वज्जों एक संकल्प दे रूप वेच मनाया जाना चाहिदा है डंडिंग इस ले जुरूरी है के इस दिन गुर्मत सहत ते गुरु बानी सिबंदी गियान समाज दे हर तबके तक उससे दी पाशा वेच पुर्च दा कीता जावे डंडिंग इस देन नू गुर्मत सहत ते हाड़े वज्जों मना के सेख इतिहास ते गुरु बानी नाल सुबंदत नम्या किताबा नू संगता दे हाजरी वेच अरलीज करके इतिहास पढ़नवाल प्रेरत हीता जावे डंडिंग पंजाबी वार्तक दा जनम गुरु नानक देव जी दे जीवन परसंगा दे प्रटावे नाल हुंता है डंडिंग साखी जनम साखी अते परची साहित जित्थे सिद्धे तौरते गुरु दी दिबता अते जीवन मेंमा नो उसारदा है उत्थे तीके वचन अते गोष्टा गुरु दी बानी दा विस्थार हन डंडिंग देश काल अते इतिहास दे बंदन तो मुगत इस वारत के विच मित पुरान तत करामात अते कलपना एक दूजे विच कुले मिले हन डंडिंग जनम साखिया इतिहास कारी दे परचलत माप दंडा उनसार नहीं लिखिया गया सगों सांजा पारती अध्यातम चिंतन इनना रचनामा दे अवचेतन विच पेया है डंडिंग गुर इतिहास दे पेशकारी करदया साखिकार पुरान कथामा मित संकेता अते गुरबानी व्याख्या दे विदी वर्तदा होया अपने विशे नो उसारदा है डंडिंग साखिकार दी अखंड पारती अध्यातम के बिरती अते संजोगी द्रिष्टी जनम साखिया दो आर पार फैली होई है डंडिंग इसते करके जनम साखिया विच गुरु नानक देव जी दा इतिहास के नहीं सगों प्रानक मोहांदरा अते चिरितर उगरदा है डंडिंग नानक है डंडिंग बाबा नानक अवतार तारदा है कारजान दी वडियाई अते हस्ती दी मानता सहज सुबा बाबे नानक नो देवी सरूप परदान कर दिंदी है डंडिंग इतिहास के गुरू नानक मित राही बाबा नानक बान जानदा है डंडिंग बाबा नानक दा अवतार मित दा साच है डंडिंग इतिहास के ताथ मित राही सुन्चारत होन मगरों मित दा साच बान जानदा है डंडिंग फेर मित दा साच इतिहास के ताथ नालों वदेरे परमान के मसूस हुनदा है डंडिंग जनम साखियां वेच इतिहासक ताथ मितिहासक साच रही उजागर हुंदा है डंडिंग साखी कार पारतें दे समुची दिब प्रमपरा नो नाल लेके चलदा है अते गुरु नानक नो इस कडी दा अगला पड़ा सुवकार करदा है डंडिंग जनम साखियां वेच मेता कालू दा दुनियादार होना उलाद प्रती फिकर मंद होना पैसा जोडना अते क्रेलो जिम्मेवारियां नबोना उस दे सदारंता नो दरसोन वाले वेरवे हन डंडिंग बेबे नानकी दा अपने वीर लई अथा पियार उस नो पेता दे गुसे तों बुचावना गुरु नानक दी दिबता नो समझना आद वेरवे बेबे नानकी दो सदारं इस्तरी तों विशेश बणंदे हन डंडिंग एसे तरा साखी वेच पांदे मुला ते पंडत आद पातर सिर्जे गए हन डंडिंग पामे ए सारे व्यक्ति अपने कसब दे महर हन पर गुरु जी दी विशेश शक्षी आबा तों अचंबत हो जान दे हन जेसनाल गुरु जी दा दैवी रूप होर निखर दा है डंडिंग जनम साखियां वेच गुरु नानक नो तेतीस क्रोडी देवतियां बीर जती सिद नाथां तों स्रेश्ठ मन्या गिया है डंडिंग ओ जगत निस्तारन ले अवतार तार दे हन अते क्रामात कर दे हन डंडिंग गुरु जी बोड थले बैठ दे हन ता ओ हरा हो जानदा है हीरे मोती ठीकरियां वेच बदल जानदे हन डंडिंग समाज विच मनुखता दिया समस्यामा तों बाता वर्न एक बड़ी चनावती है डंडिंग एसे दाही नतीजा है के अज मनुख दे समने कैंसर अते साधियां बमारियां देनों देन वेकराल रूप तारन कर दियां जा रिया हन डंडिंग हवा पानी आदे दे परदूशत होन नाल जिंदगी जेवना दुबर हुंदा जा रिया है डंडिंग जहिया समस्यामा तों निजात पान ले गुरु सहबान वलों मनुखता दे पलाई हैत कीते गे उपरालियां दे सोद वेच चलना वेहद जुरूरी है डंडिंग जनेवा सिथित सुझोकत राटर दे वाता वरन अते मनुखी अधकार दे जानकार डेविड बोयड ने केहा है के परदूशन कारण हर साल सतर लख लोकां दी मौत समेतों पहला हो जान दी है जिनना वेच छे लख बच्चे शामल हन डंडिंग संजोकत राटर दे माहर दा कैना है के लाग पाग शे अरब लोक नीमत रूप नाल इनी परदूशत हवा वेच सा लेंदे हन ते एस नाल उनना दा जीवन अते सेत खत्रे वेच केरे रेंदे हन डंडिंग सिखी दा मोख ओदेश मनुखी जीवन नो कल्यान कारी बनाके सामा पदरा अते अगावदू बनावना है डंडिंग अग्यानता रूप नेरे नो ग्यान दे प्रकाश नाल दूर करने हित सिख गुरु सहबान हमेशा यतन शील रहे डंडिंग गुरु सहबान दा जीवन मनुख ले प्रियरना सुरूत है डंडिंग उन्ज सारे ही गुरु सहबान ने समाजक पलाई ले अपना योगदान पाया पार वाता वर्न दे शुदता ले सत्मे पात्षा गुरु हरराय सहब दा जीवन मनुख ले चानन मनारा है डंडिंग एसे लई ही उन्ण दा गुरु गदी दिवस वाता वर्न शुदता दिवस दे रूप विच मनाया जानना है डंडिंग उन्ण दे जीवन विच्चों समाज पलाई अते मनुखी हितां दी रोशनी सुपास्ट नजर पैंदी है डंडिंग सतमे पात्षा दा जीवन संसार नो दया द्रडता अते जीवन दे सार थिकता नो समझन ले प्रेर ना देंदा है डंडिंग पै नांदलाल जी अपनी रचना गांज नामा गुरू हराई सहब दी शक्षियत दया संतोख सहज वरग शुब गुणा दी तारनी है डंडिंग मनोकता नो प्यार करन वाली इस शक्षियत दा प्रकाश सोला सोती इस वी नो बाबा गुर्दता जी ते माता ने हाल कार देंकार शिरी कीर्थपर सहब वेच होया डंडिंग बचपन दादा गुरू हर गोब्द सहब दी निगरानी वेच बीतिया उन्दी निगरानी हेट ही विदिया प्रवान चड़ि डंडिंग गुरू सहब कोमल चित सन डंडिंग उनना बारे एक साखी मिल दी है के बच्पन दुरान एक वार ओ बाग वेच सेर कर रहे सान डंडी अचानक खेड़िया होया फुल उनना दे चोड़े नाल अड़के जमीन ते डिग पया डंडी ओ विराग वेच आके फुल नो दुबारा जोड़ने लई उपराला करने लगे डंडी गुरू हर गुबिंद सहब ने जदो ये सब देखे आता ओ चिंता तोर देखें के कैन लगे के हमेशा अपने आप नो संभाल के चलना चाहिदा है डंडी सर्बान सदनी गुरू गोबिंद सिंग पगती शक्ती राज योग दीन दुनी मीरी पीरी दा समेल अथवा संगम हन डंडी ओना दी इस अजीम शक्षियत दा वर्नन पाई गुर्दास जी दूजा वाहो परगटया पुर्ख पगवांत रूप गुरू गोबिंद सूरा करदे हन डंडी पाई नांदलाल जी अपनी पावना उनसार पादशा नो बादशा दरवेश शाहे शेहंचा वजों मुखातब हन दे हन डंडी गुरू गोबिंद सिंग महराज दा जो चितर हर सिख शर्दालो दे हर दे विच उक्रिया होया है ओ बड़ा तजस्वी ओज परपूर ते जुमला फैजे रभी नूर है जिस दा चन सुरूप नीले कोडे दे शाह असवार चिटे बाज वाला कलगिया वाला किले ते फोजा वाला सूर्मा सुरूप है डंडी एसे ले संगता मिलके पढ़ दिया हन आओ चलो चल दरशन करिये गुरू गोबिंद सिंग आये ने नीला कोडा बांका जोडा हत विच बाज सोहाये ने डंडी गुरू पात्षा दे इस जुजारू ते बीर रसी सुरूप नो देख के कथत अध्यातम वाद ने सुवकार नहीं कीता डंडी कई उनना नो राना प्रताप ते शिवा जी मरहटा वांग फोजी जर्नेल दस दे हन डंडी प्रसेद संत कवी ठाकर रबिंदर नाथ टगार दे सूखम बुद्धी वी सत्गुरू दे शुद्ध सुरूप दा ददार नहीं कर सकीते शैद एसे ले ओ लिखदा है के गुरू नानक सहब वलो अरंबी तरम दी निर्मल तारा नो गुरू दिशमेश ने फोजी शाणी दे मारू थल वेच तुबदील कर दता डंडी केस नतीजे ते पहुंचन लगा ओ अपनी रची ओ कवता वी पोल गया जेस वेच ओ टेगावर भाग वेच खेडे फुला दी सुगांद नो एक पठान तलवार दी फुलाद परखन विदी नाल नापन दी मुरुखता करदा पातर दरसंदा है डंडीं लेकन ए सब टपले उना नो लगे जो गुरु देशमेश दे तजस्वी सुरूप दी चमक नाल चका चौंद हो गया ते उना सेख तरम दे बन्यादी सुधांता ते तारनावा नो अपने पूरव निश्चत अकीदे ते ब्राह्मनी तरम दे माप दंडा नाल परखया डंड दुनिया सुर्मा जा बहादर उसनों तसवर कर दी है जेस वेच स्रीरक राड़सी अते फोजी बल होवे लेकन सिखी वेच सुरा उसनों केहा गया है जो प्रमात्मा दी पक्ति दे रंग वेच रंगया होया गुरू नानक पात्षा ने सिखी प्रवेश दी पहली शर्त ही ए रखी मनुख दी पहचान ही ए है के ओ समाजक जिम्मेवारियां तों पज़दा नहीं ते हक सच दी लड़ाई लड़न तों मू नहीं मोड़दा महान शहीद गुरू तेग बहादर सहब ग्यान वान अथव ग्यानी दी संग्यानों प्रवाशत करदे हन रंडि गुरू गोबिंद सेंग जी ऐसे ही निरपो गरीब निवाज योदे हन जो ग्यान दी खडग नाल कमजोरी तें कैरता नों समाज विच्चों कटन दा मार्ग दस दे हन रंडि खंडे दी तार विच्चों पैदा हुई सेख कौम दा इतिहास वदेरे करके शहीदियां अते कुर्बानियां वाला रिहा है रंडि रान खेतर विच्च एक एक सेंग वलों सवा सवा लाख नाल मुकाबला करना सीस नू तली तें टका मुल्क खईये नाल टकर लेना जिम्बूरा नाल मास तड़वोना रंबियां नाल खोपर उतरवोना बंद बंद कटवोना चर्खडियां तें चड़के तुमबा तुमबा होना तोपां सामे उड़ाए जाना बलदे हुए पठ्थे विच्च चोके जाना ये सब हैरत अंगेज कारणामे सेख कौम दे हिस्से ही आए हन डंडी इतिहास के गुरता मानो महंता दे कबजे विच्चों अजाद करवाके उथे मुड पंथक मर्यादा बहाल करने दे उदेश नाल चली गुर्दवारा सुदार लहर दुरान वपरे गुरु का बाग अमरत सर तो तेरा को मील दूर एक इतिहास के गुर्दवारा गुरु का बाग है जिते पंजमे अते नौमे गुरु सहब ने अपने चरन पाए सन डंडी एतों दा महंत सुंदर दास उदासी कटिया आचरन दा मालक सी पारे सरकार दी शै होन करके सेख काम नो मुझबूरन कोडा कोट पीना पै रिहासी डंडी शिरी ननकाना सहब दे खूनी साके पिछों ओ खुल के सिंगा दे सामने आगया डंडी ओस दी शैते आठ अगास्त उन्निसो बाई नो गुरु के लंगर लई खेता विच्चों बालन लिकडा कटन गए सिंगा नो पलसे ने गिरिफतार कर लिया जिन्ना नो अमर्त सर दी अदालत विच पेश करके शेश महीने कैद दी सजा सुनाई गई डंडी जेस जमीन विच्चों लंगर दे बालन लई लिकडा कटिया गया सन ओ वी गुर्दवारे दी मिल्कियत सी सो सजा केस गल दी प्रशंचन एसे मसले ते मुर्चा लग गया डंडी शुनोमनी कमेटी वल्लों उरजाना पांज पांज सिंगा दा जथा पेजिया जान लगा जेसे नो पलस फड़के दूर दुराडे लजाके शाट दिन्दी डंडी शबी अगास्त नो लकडा लेन गे शत सिंगा दे जथे दे सकत मार कोटाई किती गई डंडी गुरु ग्रंथ सहब दे सेवा वेच हाजर सिंगा नो फ़जा तों फड़के केसां केसां तों फड़के तुहिया गया अते बंदुका दे बटां ते डांगा नाल कोट मार किती गई डंडी इसे देन गुरु के बाग सिबंदी विचार करने लई श्रोमनी कमेटी दी विशेश एकतरता अमर्त सर विच हो रही सी ता मुखी लीडरां दे वरंट जारी हो गए जैसे ते श्रोमनी कमेटी अते श्रोमनी अकाली दल दे परदाना सकतरा आदे नो श्री अकाल तक ते सहब तो जथे दे रूप विच गिरफ तारी ले रवाना कीता गया डंडी होन सेख सेंग गिरफ तारियां देन ले हम हमाके श्री अमर्त सर पुझन लगे डंडी वरंजाना श्री अकाल तक ते सहब तो पूरन शांत मै रेन दा अरदासा सोद के सिंगा दा जथा गुरू के बाग ले रवाना होंदा डंड प्रमात्मा ने मनुख नू सब जीवांतों उपर रख्या है डंडी उसे नू सोचन बोलन विचारन दियां शक्तियां प्रदान कीतियां हन डंडी जे ओ एक पासे प्रमात्मा दा अंच है ता दुझे पासे ओ एक समाजक जीव है डंडी समाज विच रैन ले गुरू ग्रंथ सहब विच मनुख दे सदाचारक गुणा ते जोर दिता गया है डंडी ओ अपने कमा कारां विच सचा रह के सच्यारा बन सकदा है डंडी इसलिए ओ हर एक नाल सचाई नाल निबा करें ता संसार विच सुख शांती रह सकदी है डंडी मनुख खोद वी तना मुक्त नरप हो सकदा है पै काहू के देत ने पै मानत आन डंडी अन्या रिश्वत कपले पाप सब पवाडे चूठ तों ही पेंदे हन डंडी गुरू सहब साच उपर जादा बल देंदे हन डंडी राय नितक हुकमरान जे साच ते चलन ता सारे लड़ाया चगडे हेर फेर दूर हो जान डंडी साच बारे जहिया अनेका तुका अंकत हन जो गुरू सहबान वलो उचारिया गया हन ते मनुख दे अगवाई कर दिया हन डंडी साच ते चल दिया जे इनसान अपनी बोली च मिठास ले आवेंता सोने ते सुहाग वाली गल हो जान दी है डंडी इस नाल उस वेच निमरता वर्गा महान गुण आ जान दा है ते हंकार हो में करोद वर्गे ओगन दूर रंदे हन डंडी गुरबानी वेच था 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 थे इनना नो नकारया गिया है डंडी हंकार वेच आके मनुख जिनना कुदरत तो दूर हुंदा है उनना समाज वी उस नो केरना दी नजर नाल देखदा है डंडी वो सेंदा मान सतकार काट जान दा है क्योंके वो हर किसे नो कमजोर नीवा हीना समझ के त्रिसकारदा है ते अपने आपने नो बहुत उचा ते सियाना गिन दा है डंडी अखीर हंकार्या मनुख मूँ परने डेखदा है डंडी सो गुरू सहब मिठा बोलन ते निमर रेन ते बाल दिन्दे हन डंडी चंग्याई निरी अपने लेही नहीं हुंदी समाज दे कल्यान लेई वच्या लेई वड्या लेई हुंदी है डंडी हर इनसान जे गुरूआं दे सिख्या अपना लवे ता सारा समाज ही वकास दिन्या लिहांते तुर्दा जाएगा डंडी जिन्ना होमेनो मारें के साच नो अपने हिर्देंच टका लिया है ओही जग वेच सुख हासल कारें सकेगा डंडी स्वार्थां च केरिया व्यक्ति हमेशा अपने बारे ही सोचदा है ते उसे दा मानव प्रेम दा केरा सौडा हुंदा चला जानदा है डंडी माया यानी के दौलत दे प्रपेख वेच वे गुरू सहब नसीहत कर दे हन डंडी ओ माया नू नागनी ते ठगनी कैके तरिसकार दे हन डंडी अपने रोज मरा दे जिन्दगी वेच बिना शक लोडा पूरिया करने ले माया दा बहुत ही महत्व है पर जद इनसान लोब लालच तहत लोडों वद माया एकठी करने शुरू कारे दिन्दा है डंडी पांज गुरू सहबान दी चर्न शो प्रापत स्थान इतिहासक गुर्दवारा श्री गुरू गड़ सहब सदा बरत रुपड दा सिख इतिहास वेच एहम स्थान है डंडी पांज गुरूआं दी चर्न शो प्रापत होन करके इस गुर्दवारा सहब दा ना गुरू गड़ पेया डंडी गुर्दवारा सहब रोपड अनंदपुर सहब शड़क दे कनारे रोपड शेर दे वाड नंबर 14 वेच शशो प्रापत है डंडी गुर्दवारा सहब वेच शेम गुरू हर गुबंद सहब जीदे समेदी एक बौली है डंडी मन्या जन्दा है के जो भी इनसान इस बौली वेच शर्दा पावना नाल इशनान करदा है उसे दे सुरीर के कस्ट दूर हो जन्दे हन डंडी मसे अनू दूर दूर तो संगता आके इसे गुर्दवारा सहब विखे मथा टेक दिया अते इशनान करदिया हन डंडी हर साल इते लोडी आते तिन दिन मागी दा मेला शर्दा पुर्व के मनाया जन्दा है ते इनना दिना वेच इते पारी एक अठे जड़दा है डंडी मागी दे मेले मौके तार्मिक दवान सजाए जन्दे हन ते नेड़े दे पिंडा दिया परबंदक कमेटिया वलों लंगर लगाए जन्दे हन डंडी सेख इतिहास उनसार गुरू हर गोबिंद जी 677 इसवी नू कीर्थपर सहब जान्दे समें सदा बरत रुके सन डंडी गुरू हर राए सहब 1713 विक्रमी नू ये थे पहुंचे सन डंडी गुरू हर केशन जी कीर्थपर सहब तो दिल्ली जान्दे समें 1721 विक्रमी नू सदा बरत ठेरे सन अते गुरू तेग बहादर जी 1721 विक्रमी नू अनंदपर सहब विसाक ये थे पहुंचे सन ते दूजी वार असाम तो वापस जान्दे समें ये थे रुके सन डंडी दिशमेश पिता गुरू गोविंद सेंग जी पटना तो अनंदपर सहब ओन्दे समें सात साल दी उमर विच सदा बरत रुके सन डंडी हर साल पोदे महीने शहिदी पंदर वाडे दे दिना विच गुर्दवारा सहब तो श्रोमनी गुर्दवारा परबंदक कमेटी श्री अमरत सरे वलों संगतां दे सही योग नाल विशाल नागर कीरतन कड़िया जानदा है ज दिना विच गुर्दवारा पात शाही दसमी श्री पठा सहब रुपड पॉंचदा है डंडी गुर्दवारा सहब दा वातावन माननू शांती प्रदान करदा है डंडी दस्या जानदा है के रुपड दे राजा पूप संगने अपने कार्ज काल दे समें इते कडा दा लंगर शुरू कीता सी डंडिंग। कीर्थपुर सहब अनांधपुर सहब नेना देवी मंदर नू जान वाले शर्दालो एस सथान ते रुकदे हन डंडिंग। एस सथान दी संबाल लई टिबी सहब वालयां ने संगता दे सहयोग नाल गुर्दवारा सहब दी अमारत बनावनी शुरू कीती सी डंडिंग। सथानक गुर्दवारा प्रबंदक कमेटी ने एस अमारत नू पूरा करवाया डंडिंग। पहला एस गुर्दवारा सहब दी संबाल लई सुथानक प्रबंदक कमेटी बनी होई सी पारें। आज कल गुर्दवारा गुरु गड़ सहब सदा बरत दा प्रबंद शुरूमनी गुर्दवारा प्रबंदक कमेटी चला रही है। गुरू अर्जन सच सिर्जन हार हन शब्द दी सची टकसाल हन डंडिंग। केवल एक सत पुरख ही उन्ना दा अधार ते अचार है डंडिंग। सत दी बानी प्रबंद की बानी उचार दे हन जो करता पुरख ने उन्ना दे मुखार बेंद तों कडवाई डंडिंग। गुरबानी दी शुदता ते परमानकता बरकरार रखण लई संपादन कर गुरू शरी। गुरू ग्रंथ सहब दे पहले सुरूप दी सरजना कर दे हन अते प्रकाश लई शरी हमरतसर सहब विखे हरमंदर सहब दे अधबुत ते अलोककर रचना कर साथ तर्म दी अजादी दी राखी कर देयां अपने प्रान निशावर कर सेख तर्म दे पहले शहीद शुरोमनी दी वच्च ते नवेकली पद्वी ते बिराज मान हन डंडी शिरी हरमंदर सहब दी सरजना कीती जैसे दी नी मुस्लिम फकीर साई मिया मीर जीतों रखवाई डंडी पाई गुर्दास जी उनसार पूरन ताल खटाया अमरत सर वेच जोत जगावे ऐसा हरमंदर सहजया जित हर कोई बिना किसे मजब जात रूप रंग ते नसल दे विदकर दर्शन ददार ते सजदा कर सकदा है डंडी स्रोवर वेच इशनान दी खुल लंगर दी पंगत वेच प्रशाद शकन दी सांज अते हरमंदर वेच अरदास बेंती दी अजादी मजबां ते तर्म मारगां दी सै होंद इतिहास वेच पहली वेर द्रिष्टी गोचर होई डंडी एस देश वेच ता रुसोई वे हर एक दी अलाग सी खुदा पानी वे सांजा नहीं सी गंगा इशनान वे कोई गैर हिंदू जान दलत नहीं कर सकदा सी डंडी मंदरा विच्चों कोई मुसलमान नहीं सी जान दा शूदरा दा दाखला बंद सी महजदा वेच कोई हिंदू नहीं सी जा सकदा डंडी ऐसे समे लंगर पंगत सरोवर ते दरशन इशनान दी एकतातरम दी दुनिया वेच इनकलाब ही केहा जा सकदा है डंडी सेख तरम दे कौमी संगठन ले शिरी दरबार सहब दी सिर्जना नाल जैहे के अंदर मरकज दी बक्षश होई के एहले मरकज बन कौमी सुरूप प्रापत होया डंडी हर तरम अस्थान मंदर महजद विच पोड़ियां चड़के जाना पेंदा है पार शिरी दरबार सहब दी विशेष्टा है के पोड़ियां उत्तर के दरशन संभव हन डंडी ए प्रतीक है होमे तियाग हली मीत निम्रता नाल मान नीमा रख के ही रब दी दरगाद दरशन कीते जा सकते हन डंडी शिरी दरबार सहब विच चार दिशावां दा चगडा मुकाँ दे हर मंदर दे चार दरवाजे चार दिशावां दे विचकार हन डंडी कोई वी एक देशा वेच नहीं डंडी हिंदू हरी दा वास दखन देश वेच मंदा है अते मुसलमान अल्ला दा कार मगरब मच्छम वेच मंदा है पार गुरू सहब कनकन अते हर देशा वेच प्रबूदा निवास मंदे हन डंडी बिशव वेच हर परचलत तरम दा आप अपना तरम गरंथ है डंडी सनातन तरम बद जैन इसलाम डंडी सिख कौम दा इतिहास कुर्बानिया परिया है डंडी सिख गुरू सहबान वलों कौम इनसानियत लई दितिया गईया कुर्बानिया नो कौम वलों शानदार गुर्दवार सहब उसार के संबाल लया गिया है डंडी इनना विच्चों ही एक इतिहास के सथान है गुरू का ताल आगरा उत्तर परदेश है डंडी इस थान नोमे गुरू सहबान शिरी गुरू तेग बहादर सहब जी नाल सबंदत है डंडी इतिहास के पाख शिरी गुरू तेग बहादर सहब अननदपर सहब तो अपने निडले प्यारियां पाई सती दास पाई द्याला जी पाई गुर्दता जी पाई उदे जी पाई जैता जी नाल लेके कोडियां उते सवार होके रोपड पट्याला शैफा बाद जींद रोतक आते जानी पर हुंदे हुए हाड सम्मत सतारा सो अकती नो आगरा पहुंचे डंडिंग एथे गुरू सहब ने शहर तो बाहर आके तलाद कनारे डेरा लगाया डंडिंग एस था उते होन गुर्दवारा मंजी सहब सुबाय मान है डंडिंग एथे आगरे वेचे एक एयाली ज संदाना इतिहास विच हसन अली दस्या है पेड़ा चार रिहासी डंडिंग ए सारा प्रवार अल्ला ताला अगे अरदास करदासी के जे हिंदुआं दे पीर ने गिर्फतार होना ही है ता साड़े उते क्यों ना किरपा करी जावन डंडिंग गुरू सहब हसन नो कोल बलाके कैन लगे के सानों पोख लगी होई है डंडिंग शेर विच जाके साड़े ले मठ्याई ले आ इनी गल के गुरू सहब अपने मुबारक हाथ विचों कीमती अंगुठे जेस विच अठ कोरा वाला हीरा जडत से उतार के दिती आते नाल ही कीमती दुशाला मठ्याई पवान दिता डंडिंग ए दोमों चीजां लेके हसन अली मठ्याई दी दुचान ते पुजा डंडीं अंगुठी हलवाई नू देती दुशाला मठ्याई पवान ले अगे विचाया जेसे नो वेक है के हलवाई नू शक हो गया डंडिंग ए निगा कीमती वस्तुआ कितों ले आया है प्रशंचन हो सकदा है ए वस्तुवां चोरी दिया होने डंडी एस ख्याल विच आके हलवाई ने नेडे दी कोत वाली विच जा दस्या डंडी कोत वाले ने हसल हसन अली नू डरा के पुछिया इना चीजां दा मालक काउन है प्रशंचन विचारे ने डर्दे मारे दस दता इना वस्तुवां दे मालक अपने कोड सवार साथिया समेत तला दे कनारे बाग वेच बैठे हन डंडी तुसी मेरे नाले चलो मैं तुहनो मिला देंदा हन डंडी कोत वाले सहिब बहुत सारे सिपाही हसन अली नू नाले लेके इस जगा ते आये ते गुरु जी नू पुछ लगे तुसी कौन हो प्रशिंचन गुरु जी ने केहा हिंदुआं दे पीर तेग बहादर साड़ा ना है डंडी इनी कैन दी देर से गुरु जी नू साथिया समेत ये थे ही बने पूरा सहिब वेच नौ देन नजर बंद कर दिता गया जो वड़े दरबार सहिब दे थले श अपनी गिर्फतारी दा सेख समाज दुनिया दे सबतों निवीन समझे जान दे सेख तरम दे सर्ब विश्वी अते मानवी संकलपां तों दूर हो रिहा है डंडी ए दोखदाई वरतारा सेख तरम दे बाने शिरी गुरु नानिक देव दे अगले वरे मनाये जान वाले पांसो पुझामे प्रकाश पुरब दे एक साल चलन वाले समागम शुरू होंदिया ही होर उब्रया है डंडी किसे दे नाल ही तरम नो सोडे स्यासी हित्ताली वरतन दे दोड होर तेज हो गई है जेसे ने पहला ही सेख संस्थामा दा बेहद नुकसान कीता है डंडी ए तांग नजरिया ननकाना सहब विखे बाबे नानक दे तिनसो उनंज में प्रकाश पुरब मोके विखन नो मिलिया डंडी समागम विच गुरू नानक दे जनम अस्थान ननकाना सहब दे गुर्दवारा सहब नो सेख पंथ दे शेम तक्त वजों मानता देन बारे मता पास कर दिता गया जदों के गुरू नानक अते उन्ना दे विचार तारा इना संस्थामा तो उपर है डंडी दर असल ए चाल पारत तो बाहर मताजवी तार्मिक राजसी केंदर बनावन दी कड़ी जापदी है डंडी अजेहा मतवाजी केंदर बनावन कोई माड़ी गल नहीं पर एक केंदर गुरू नानक दिया सिख्यामा नो सही अर्था विच परचारन लई बनना चहिदा है सौडी राय निती ले नहीं डंडी एक गल सपस्ट है के तकत गुर्दवारा नहीं है डंडी जो तकत गुर्दवारा हुंदा तां शिरी गुरू हर गुबंद सहब नो श्री दरवार सहब दे समन एक होर गुर्दवारा बनोन दी लोड नहीं सी डंडिं ओना अकाल तक दी सिर्जना रारिसी सता दे केंदर वज्जों की दी डंडिं आज दे हलात दे परसंग विच अकाल तक सिख विचारतारा दे अजाद दे खुद मुक्तारी दा परतीक है डंडिं जो पगोलक सरहदा तो उपर है डंडिं श्री गुरु हर गुबंद सहब इस तक दो एहम फैसले कर दे सन डंडिं अकाल तक सिर्फ एटा अते सीमेंट दा टांचाही नहीं बलके संस्था है डंडिं ए संस्था समा पाके सिख तार्मिक रासी प्रंप्रा ते जम्हूरी नमेंदा संस्था वज्जों उब्रिया अते इसे ने सिख समाज नो वकरी तार्मिक रासी ताकत वज्जों उबारन वेच एहम रोल अदा कीता डंडिं एही कार्ण है के ताकत सहबान उते शाष्टरा नो सुबाय मान करन नो पहल दिती जन्दी है डंडिं एह शाष्टर श्री गुरू ग्रंथ सहब दे प्रकाश सथान दे पशोकड वेच रखे जान्दे हन पर तकत श्री दाउंदमा सहब तलवंडी सब वेखे एह प्रंप्रा नहीं निबाई जान्दी क्योंके ओ गुरू की काशी पाव विद्दक केंदर वज्जों काइम कीता गया सी डंडी अकाल तक ते उते गुरू ग्रंथ सहब दा हर रोज सारा दिन प्रकाश करना वी कोज दहा के पहला ही शुरू होया है डंडी पहला अकाल तक ते उते गुरू ग्रंथ सहब दा प्रकाश सवेरे शाम दे दवाना वेच ही कीता जान्दा सी डंडी अकाल तक ते विखे गुरु ग्रंथ सहब गुरु नानक देव जी ने चारा दिशावां दी यात्रा करके समें दे तर्मी चिंतका नाल समवाद रचाउंदे होए नवीनतम क्रांतिकारी वग्यानक योग दे तर्म ग्रंथ दे संकलन दा बीज बीजया जेस नो गुरु अरजन देव जी ने 604 इसवी नो शिरी हर मंदर सहब विखे आद ग्रंथ वजों रूप मान कीता रंडिंगु गुरु ग्रंथ सहब वेच दर्ज हर बचन सर्ब सांजी वालता दा संचार ते परसार करदा है डंडिंग अज गलोबल पदर ते संजम वहूने सब्याचार दा पसारा है डंडिंग सुमुची मनुकता कई तरा दे वक्रेमिया वंडा दर वंडा दे केरिया वेच बुरी तरा फसी होई मसूस हो रही है डंडिंग वक्रे वक्रे दे विचकार खोहा खिंजी नफरती खिचोतान जारी है रंडिंग खुशहाल बौत रुवी संसार सिर्जन दे समरथ गुरू ग्रंथ सहब दिया दार्शनिक वग्यानिक दे विचार तारक संबाव नामा असी अजेतिक जगत जलंदे अगे सारी दिशाच रख नहीं सके रंडिंग समा तेजी नाल बदल रिहा है रंडिंग सुहर्दता ते सुचेतनता नाल गुलोबल पदरी वास रहे सेख होन गुरू ग्रंथ सहब दे महत्तव नो विशव समन परगट करके दे अधिकारी बन सकते हन रंडिंग जदों कदे वी सिखां वेच नराश्ता पस्तरी उदों ही सिखां दे सिर मोरे संस्था श्रोमन गुर्दवारा परबंदक कमेटी श्री अकाल तक्त सहब दे अगवाई वेच समय समय गुर्मत समागमा रही सिखी प्रचार नो प्रचंड करन दे उदम कर दी रही है रंडि परा जेसे दे सिटे वजों सिखाने हरे चनावती नो कबूलिया ते उस दा डाटें के मकाबला कीता है क्योंके गुरु गरंथ सहब दी बानी दे अपदेशां सदका पैरोकार जमांदरू ही शंगरशी हन डंडि सब तों बड़ा संकट एस समय है के कलास की पूंजी वाद ते कलास की साम वाद दो में ही खीन हो चुके हन डंडि दोना दी समरथा समन आ चुकी है डंडि पच्छम दा विक्सत किंप्यूटरी योग तों पिछों दा पूंजी वाद जो विश्वी करने दे ना ते समुची दुनिया नो अपनी लपेट वेच लेन दे आहर वेच है किते बहु कौमी कंपणियां दे वपार राहीं किते जांग राहीं किते तोंस राहीं उसे दा संकट पहला ही सामन है ते संसार उसे नो विचारतारक तौरते सवकार नहीं कर रहा डंडि सब्याचारा दे तना सामन हन रंडि अजैही सथिते विचारतारा दे संकट नो जनम दंदी है रंडि मनोख नो पवेख ले एक वारी फेर विचारतारा दे तलाश है रंडि अजैही सथिती दे सामे हुंदिया गुरू ग्रंथ सहब दे इस विचारतारा दे लोड है जो समुचे मनोख ले पवेख मुखी रा ले बेठी है रंडि लोड इस नो तंग वलगना विचों कड़न दी है रंडि संसार उत्तर अधनिकता वाद अते ग्लोबलाइजेशन तक जेस दोर विच पहुंचिया है लोड उस विच एस दी योगता नो पशानन दी है रंडि गुरू नानक देव जी दे अगमी प्रकाश पंजमी पादशाही राही गुरू ग्रंथ सहब दा संपादन संजी वालता निया सच हक जात पात तो उपर किर्थ करो नाम जपो ते वांड शको दा गुर्मत सदात है रंडि इस ग्रंथ विच बिना किसे वितकरे दे हर तर्म दे पगता दी बानी उसे सतकार नाल दर्ज है जिस सतकार नाल गुरू आंदी बानी डंडि तर्म ग्रंथ विच दर्ज सदात मनुकता नो उना दे पैरोकारा नाल जुडे रेन दा रा दस दे हन डंडि तर्मेक पैरोकारा ने अपनी जात्मकता दे सिखर ते पांच के कोज जेहे अपदेश मनुकता दे रूबरू कीते हुन दे हन जिन्ना नो अपना के मनुक अपनी जिन्दगी दा अंतम लक्ष पाब प्रभू प्राप्ती अते अपने संसार वेच ओने दे मनुर्थ नो समझन दे सम्रथ हो ज़न्दा है रंडिंग संसार दे इतिहास वेच अनिका जेहे हवाले मिल दे हन जिन्ना अंदर ए जिकर है के जिन्ना तर्माने अपने तर्म ग्रंथां दे सुम्बाल वेच कुताही वर्ती ओ अपने रेबरां दे अनमोल वचना तों वांजे हो गए एथों तक के ओना ग्रंथा नू सतकार वी नहीं मिल सकया डंडी तर्म ग्रंथां दे रूप वेच उपलब्द अध्यात्म के खजाने नो अपनी वरासत समझे के सुम्बालना आते जरूरी है डंडी विशव पदर ते पवेख दा जो खाका उबर रिहा है ओ उत्षा जनक वी है अते नराश तबाक वी डंडी एटमी ताकता ग्यान वग्यान दे उबार नाल मानवता ले के चुनातियां वी सामने आँख लोईया है डंडी वपेन तरा दे परदूशन कारन अकाश विचली अजोन दे बापर्त विच शेक हो गया है डंडी कादर दी कुदरत इना अकाशी तता ते अदारत है डंडी मनोख ने आते टकनलोजी दे पक्खों बड़ी तरक्की कीती है डंडी जे सकारन मानव जीवन सुखी वी होया है डंडी दुझे पासे अमानवी अते अनेतक बुरायां दी परमार वी है डंडी जेंग मानवी हिंसा है डंडी अमन सर पक्खी खुशहाली है डंडी कुदरती वसीलियां दी अंदा तंद वर्तो अते दुर अपयोग नाल बहुत सारे जीव जनतू पशू पंच्छी पौदे अते दवाईयां लई अनेक तरा दियां जडियां बूटियां तरती तो अलोप हो रहे हन डंडी ए जीव स्रिष्टी अते प्रक्यतिवी साड़ा सब दा सांजा पाई चारा है डंडी एसे दी रख्या संबाल अते सरपक्खी उसारी दे असी सब जम्मे वारहां डंडी वग्यान ते विसफोट ने पुचाल सुनामी हाड तुफान सोका फला फल अते सब जियां अनाज जहरीले कर दिते हन डंडी ए वग्यान के दुखांत बनदा है डंडी कार खाने ने अनाज दी पैदावार नो कटाया है डंडी प्रदूशन अते वग्यान के काड़ांतों पैदा हुए अवेसले पान दे संकट नाल असे गुरु ग्रंथ सहब दे इलाही संदेश दे राशनी विच एना सब खतरियां वरोदा नाल निप्ट सकदे हां डंडी निशीले पदार्थां दा स्वेवन हो रहा है डंडी एड़्ज वर्गियां ला इलाज बमारियां फैल रहा हन डंडी सिख तरम विच दिसवंद दा बहुत सतकारत अते आर्थक महत्तव है डंडी एस दी शुरवात पंज में पात्षा गुरु अर्जन देव जी ने कीती सी डंडी दश्वंद प्रथा असल विच मिसंद प्रथा दाही निखरया रूप है डंडी एक निमाने अते सचे सिख लई अपनी किरत कमाई विच गुर्मत ते लोक पलाई लई कीते जान वाले कारजान नो सफलता पूर्वक नेपरे चाडन लई लाजमी कीता गया एक माली योगदान है डंडी हरेक सिख अपनी नेक कमाई दा दसमा हिसा गुरु कर नो अरपत करके गुरु दिया खुशिया दा पातर बनदा है डंडी कई बार दुश्वंद नो पुन दान वज्जों वी तसलीम कर लिया जनदा है पर दान दी तारना कर्म कंडी विदी वदान नाल जुडी होन करके मनुख नो मुक्ति दा लारा लंदी है जेस दी सिखी सदांत वेच कोई था नहीं है डंडी एस दे नाल ही दान वेलडा अते मंगतिया नो किर्त सब्याचार तो बे मुख करी रखदा है डंडी दश्वंद दी रकम सिखा वलों सवे इच्छा नाल जुडी जान दी है जो पहले दे अधार ते रोहानी खुराक देन वाले तरम कारजां हेत वर्ती जान दी है डंडी एक खुराक साद संगत दे मुलाप गुरबानी किर्तन अते गुरु उपदेश राही प्रापत हुंदी है डंडी पामें दसवंद दी व देरे लोड गुरु अरजन देव जी दे समय मसूस किती गई पर एसं दी हमी पूरवकाली गुरुआं नेवी परीसी डंडी जदों शुरी गोंद वाल सहब विखे अकबर बादशा तीजे पाथशा गुरु अमर दास जी दे दर्शन ददार ले आया ता उस नों पंगत वेच बैठ के परशादा पानी शकना पे आ डंडी गुरु कारें दी सांजी वालता वाली ए मर्यादा वेखें के ओ बहुत प्रसन होया ते जदों उस ने गुरु अमर दास जी नों गुरु के लंगर वास्ते जगीर देन दी गाल कहीं ता गुरु जी ने किहा गुरु का लंगर शर्दा लुआं दी किरत कमाई नाल ही चलना चाहिदा है डंडींग एसंतों साबत हुंदा है के गुरु कारें किसे जगीर जां अमीर दा मुथाज नहीं सगों अपने सिद्की सिखां दी नेक कमाई विच्चों निकले दुश्वंद नाल चलना रहा है डंडींग तरम करम दे पवित्तर कारजांतों इलावा दुश्वंद दी रकम नाल संगता दी संकट समे लोड उनसार सहता वी किती जन्दी है डंडींग दुश्वंद दी माया नाल ही पगत पूर्ण संगन नियास्रिया नो आसरा देन वाली पिंगल वाडे वर्गी महान संस्था दी सथापना किती सी डंडींग गुरु की गोलक नो गरीब दा मुमन्या गिया है डंडींग इसे दे राही वी दीन दुख्या अते लोड वंद दी हर प्रकार दी मदद कीती जांदी है डंडींग ए मदद वी नानक नाम लेवा संगतां वल्लों अपनी कमाईनों सफल बनोने हेत दित्ते गें दिसवंद उते ही निर्पर कर दी है डंडींग पाई बुद्दुशा जी प्रजापती समाज दे श्रोमनी संत हुए हन्नेंग जो पंजमी पाद्शाई शिरीगुरु अरजन देव जी दे अनन सेवकसं डंडींग उन्ना दा जनमर लहार पाकिस्तान विखे होया डंडिंग एन्ना दे माता-पिता बड़े मेंती किर्त करन वाले सं डंडिंग लहार इलाकेंच इस परवार दा खासा मान सनमान सि डंडि पाई बुद्धुशा दें पिता एक सुरकारी ठेकेदार सन जोके कच्चियां इटां बनाके आवियां वेच इटां पकोन दा कारोबार करदे सन डंडिंग पाई बुद्धुशा शोटी उमर चही अपने पिता नाल केरत वेच हाथ वटोन लगपे सन डंडिंग पाई बुद्धुशा बडें शुर्दालू गोर मुख अते नेक सुबादें सन डंडिंग पंजवे पात्षा शुरी गुरू अर्जन देव जी जदोवी कदे लोहार आके ठेर दें तांपाई बुद्धुशा जी अपना सारा समा उन्ना दी सेवा ते मान सनमान लई समर्पत करदे सन डंडिंग हर साल अपने गरे निवास विखे गुरू अर्जन देव जी दे अते संगता दे चर्ण पवंदे सन डंडिंग एक वार पाई बुद्धुशा जी ने अपने गरे अते कारोबार दे वादे ले शिरी गुरू अर्जन देव जी अते सुमू संगता कोलों अर्दास बेंती करवोन ले वड़े पंडारे दा अजोजन कीता डंडिंग गुरू जी संगता समेत पाई बुद्धुशा जी दे गरे विखे ठेरे डंडिंग गुरू जी वलो कीरतन दरबार राही संगता नो उपदेश दिता जा रेहासी डंडिंग एस उपरांत जोदों संगता लंगर शक रिया सन ता उस समे बाहर लखु पटूरिया जो बाद विच पाई कमलिया दे ना नाल प्रस्यद होया वी लंगर शकन लई आगया पार उस संदे पाटे प्राणे कपडे देखें के मोख दरवाजें ते खडे पैरे दारा ने उस नो अंदर प्रवेश ना कार्न दिता डंडिंग गुरु जी ने लंगर शकन तों बाद एक सेखनो अरदास करन लई केहा डंडिंग जदों सेखने अरदास वेच कारो बारा वेच तरक्या अते पाई बुद्धू शादिया पाईया इटा आवया वेच पक्या निकलन लई अरदास कीती तां बाहरों पाई कमलिया उची उची बोलिया एटा कचिया रेंगिया एटा कचिया रेंगिया डंडिंग जदों से तों बाद शरी गुरू अरजन देव जी नो पाई बुद्धू शाद ने पाई कमलिया देंग। बचना बारें दस्या तां गुरुजी बोले अच्छा पाई बुद्धुशा होने तेरिया एटा दा आवा कच्छा ही रहेगा क्योंके पाई कमलिया दे कही गल कदे अजाई नहीं जान दे डंडी पावें पाई कमलिया दे पाटे प्राणे कपडे देखें उसे नो सिदारन स सचा ते बेपरवा पगत सी ते सचे पगत दे कथन रब वी नहीं मोड सकदा दंडी संगता वलों की ती अरदासं वी कदे व्यर्थ नहीं जान दी डंडी पावें पाई कमलिया दे कहे बचन वी पूरे होन गे डंडी स्टार्ट तुरदा है डंडी एक थांतों दूजी थां तक डंडी शब्द जदों गुरू बनदा है फेर ओ शब्द नहीं गुरू हो जानदा है डंडी गुरू जदों शब्द राही साड़े अंदर वास करदा है ता साड़ा अंदर निर्मल निर्शल ते पैपीत हो जान फिर मन अंदर ना डार हुंदा है ना नर्वेर ना निर्पो डंडिंग उस समय तूही तूह हुंदा है पर ए दोर बहुत कट अंदा है डंडिंग जदों मनुख शब्द दे लाड लग के गुरु तक पुजदा है डंडिंग बहुती वार ता मनुख शब्द गुरु तों बहुत पिछे रह जानदा है डंडिंग शब्द सन्नों ग्यान नाल जोड के टियान वल ले जानदा है डंडिंग जदों असे टियान करदे हां ता साड़े अंदर सुपन्यां दी तक की खुल जानदी है डंडिंग ओ ताकी जड़े तियान ते समधी तक देव सफर वेच रुकावट बनदी है डंडिंग असे तियान करदे होए उस ताकी रही संसार नू वेखदे हां डंडिंग ओ संसार जड़ा सुपना है डंडिंग होण असे इस सुपनमय संसार वेच ही जियांदे ते मरदे हां डंडिंग शब्द गुरुनो पोल जानदे हां डंडिंग संसार नाल जुड़या मुनुख तियान नहीं लगा सकदा डंडिंग पदार्था दा मो लालच त्रिशना दुख होमें ते लालसा उसनो अपनी गृफत चो मुगत नहीं होन दिंदे डंडिंग मुगती ले साननो खोद मुगत होन पैंदा है डंडिंग बेन मुगत होया मुगती प्रापत नहीं कीते जा सकदे डंडिंग कोज प्रापत करन ले साननो कोज देना अते शड़ना ता पवेगा डंडिंग ए लेन देन दा रिष्ता संसारी वी ते करतारी वी है डंडिंग ए साननो चकर वेच कमाई रखदा है डंडिंग उसदा अपना ही एक संसार बन जानदा है डंडिंग ओ संसार जेस वेच ओ जियोंदा है डंडिंग जियोंदे रेन ले साननो पाण पाणी ते अन तन दे लोड है डंडिंग जेड जिन्दगी नू करतारी बणोंदे हन ओ गुरुनू मेलदे हन डंडिंग जिन्दगी ते संसार एक हन पर जदो मनुख शब्द दी ओट वेच आउंदा है ता ओ शब्द नाल खेडण लग पैंदा है डंडिंग शब्द नाल खेडण वाला व्यक्ती बहुत शेती होरना उते काबज हो जानदा है डंडिंग जदों तुसी कबजा करदे हो उस समय तुसी शब्द नालों टोटे के संसार नाल जोड़ जानदे हो डंडिंग संसार नाल जोड़िया मुनख जदों वी कज करदा है डंडिंग उस दे कीते दा कोई असर ता पैंदा है डंडिंग ए असर ही है जेड़ा उसनू संसार दे तुर अंदर तीक ले जानदा है डंडिंग संसार वेच रेंदा मुनख शब्द दी प्रवार नहीं करदा डंडिंग जदों वो शब्द नालों टोटदा है ता वो विकारा वल तुरदा है डंडिंग वो वकार दी बदौलत अपने आले दुवाले अजिहा जंगल या गौंदा है ओ जंगल उसे दुवाले कंड्याली तार बने जानदा है डंडिंग उस दी हालत मकडी दे जाल वर्गी हुंदी है डंडिंग ओ खोद जाल वेच फास जानदा है डंडी जदों कोई व्यक्ति किसे पावसागर वेच फास जानदा है डंडी फेर उस दे मितर ही दुश्मन बन जानदे हन डंडी फेर ओ उस दी मजबूरी दा लाब ठांदे हन डंडी उस दी तान दौलत नो लोट दे हन डंडी ओ लोट माया दी तान हुंदी है डंडी कई वार इस दा रूप कोई होर वी हो सकदा है डंडी होन मसला एह है के शब्द गुरू नालों टोटके मनुख प्रेमी कदों बन गया प्रशंचन एस वेच शब्द गुरू वाले वी उन्ने ही कसूर वार हन जिन्नाने मनुख नो शब्द गुरू नाल जोडन दी बजय उन्नानों सदा ही अपने नालों तोड़या डंडी इसे तोड़ विशोडे करके पिंडां ते शेरा विच वक्खो वक्ख नामा हेठ बहुत कोज उग आया है डंडी जिन्ना विच्चों जात पात दी बो अंदी है डंडी गुरू शब्द नेता निमानया नतानया नों शक्ती प्रदान करके गुरू शब्द ते शक्ती दे मोहरी बनाया सी डंडी ओना ता जात पात ते उच नीचे दा वरका ही पाड़ दित्ता सी डंडी ओ वरका जेडा अज पेंड पेंड थोहर बन के ओग आया है डंडी एस थोहर नों पाणी वी उनना ने दित्ता है जेड अज प्रेमिया नों शब्द गुरू नाल जोड रहे हन डंडी मालवे दे पिंडा अंदर जेस्तरा दे तरम बदले दी महम रंबी इसने गुरू शब्द नों पारी ठेस पुंचाई है डंडी ए ठेस होन मना अंदर हुंदी होई मडिया तक वी पुज गई है डंडी होन जेड पिंडा वेच प्रेमिया नों गुरू शब्द नाल जोड के वक वक अख़बारा वेच फोटमा शबवा के अलाके दे जथे दार अपने आका अगे नंबर बना रहे हन डंडी एस्तरा कोई गुरू नाल नहीं जोड सक्दा डंडी नाही स्रोपा पौन नाल कोई गुरू दे मारग दा पांदी बन सक्दा है डंडी गुरू वाला बन ले सीस तली ते तरना पैंदा है डंडी आज कोई अपना सीस तली ते नहीं तरदा सगों दूजियां दा सेर वड़दा है डंडी आज जेस्त्रा प्रेमिया नो शब्द गुरू नाल जोड़या जा रिहा है डंडी ए महज एक ड्रामा ते ड्रावा है डंडी वंज ता शब्द गुरू वाले वी नहीं चौंदे के ए प्रेमी साडे नाल आरलन डंडी जे ए निक्या निक्या जाता गुरू शब्द दे लाड़ लगिया ता एक देन ए अपना हिसा वी मंगण गिया डंडी जिमे तल्लन वेच शब्द गुरू वाले अपना हिसा मंगण चले सी डंडी होन जदों असी आधन के दोर विच्चों लंग रहे हां डंडी सारे पासे तकनीक ने दुनिया नू एक दूजे दे नेडे ले आंदा है डंडी साइसे ने त्रक्की दिया बुलंदिया शूलया हन पर असी अजेवी अपने आपनों सतारमी सदी वल खिच्ची जा रहे हां डंडी बाबर शाही जहां गीरी ते रंग जेबी दा दोर फेर पासा बदल गिया है डंडी जदों जबरन मुसलमान बनाया जानदा सी डंडी मेरे बंदे रब दे हन उसे दी सिर्जना हन डंडी गुरू नानक देव जी दी बानी दी ए तोक उदों वार वार याद ओंदी है जदों असी इनसान नू इनसानी वंडिया वेच वंडे देख दे हां ते असी दुनियावी लोक उसे जरूरी एकता नू पशानन वेच नाकाम रंदे हां जेडी साड़ी होंदे दा मूल है डंडी सिर्जन हार दे इकात्मकता नू पशानन दे नाकामी कारण असे उनना वखरेमिया नू बहुत तवज्जों दिन्दे हां जो साड़े मान दिन्या लोब ते अग्यांता पुरपूरे नुकरा वेच ही उन्दे हन साड़े पांज सदिया पहला दा पारती महादीप पारी कलेश दा शिकार सी डंडिंग वखो वख है ते बिलकुल वरुद्धी तार्मिक तार नामा हिंदू ते इसलाम तर्मा वेच वंडिय सी डंडिंग इना दोमा दर्म्यान कोई समानता नहीं सी ते दोमा समूहां अंद तार नामा दे वखो वखरें किनारें ते अनिका रूप सन डंडिंग जदों लड़ाई इस गल दी सी के मेरे रब प्रती मेरी तारना तेरे रब प्रती तेरी तारना तों बेतर है ता उसे दुरान गुरु नानक देव जी ने फरमाया के रब एक है पामे उसे नूम पॉन दे त्रीके वखो वखरें हन डंडिंग एस दे बावजूद इनसान अपने साथे इनसाना नू दूर रखन ले कंदा रूपी वलगना उसारदा जा रिहा है डंडिंग कबैली पुने ने मुश्कल च लोड वंदा दे मददगार बन दे पावना नू नकारन ले अपने आप नू जहरीले टांग नाल राट्रवाद नाल मिला लेया है डंडिंग असी अपने इनसानित नू एन उदों पुल जांदे हां जदों एस दे सबतों वद लोड हुंदी है डंडिंग एकसर लोक तरम दे नाते वितकरे अते जुलमा दा शिकार हुंदे हन ते मार तक दिते ज केंदे हन डंडिंग अज लोड है के इस मौके असी याद करिये के इस बारे गुरु सहब ने की फरमाया है डंडिंग ओ केंदे हन ना हम हिंदू ना मुसलमान अते सारे मुनुख केवल इनसान हन डंडिंग गुरु नानक देव जी ने अपनिया चार उदासियां रहीं दू खुर्दूर तक यातराम केतिया डंडिंग। एश धुरान वह पन्य सवन्य लोकानों मिले। ज़िक अपने गल्य कैने भिछार वतंतरें घंडिंग। जनम साखियां वेच एस सुबंद च मुल्तान दे एक कटना दा जिकर अंदा है डंडी ओथों दे मुकामी मजबी अगु पीर उना कोल दोद दा नको नक परिया प्याला लेके आए पाब के तारमक अगुआ नाल ओथा पूरी तरा परि होई सी डंडी गुरू सहब ने उस प्याले वेच चमेली दा फॉल राख दता जेडा उपर ही तैर दा सुगंदिया बखेर दा रेहा ते उस ने दोद दी था नहीं ले डंडी गुरू सहब बारे असी जो कोज वे जान देहा ओ बहुता जनम साखियां तो ही मिलदा है डंडी गुरू गोबिंद सिंग विदवान दाशनिक बुद्धी जीवी लेखक अते कवी कौम उसरिये संगीत कार संत सपाही मनों वग्यानी दूर अंदेशी दीन दुखी दी वां फढ़न वाले मोहान इन कलभी योदे सन डंडी सार दे अनिका विदवान ने वाख वाख पक्खा तो गुरू सहब दी शिक्षियत दी वड़्याई किती है पर कनिंगम दे हेठ लिखे विचार बहुत टुक में हन डंडी कनिंगम लिखदा है गुरू गोबिंद सेंग दे वो पक्खी जीवन नो समझन लई सानों एक तेज रफतार कोडे उते सवार होना पवेगा डंडी मुकाबलतन इनी शोटी उमर विच इने महान कम कर जाने क्रामात ही लगदी है रंडी बतार एक महान जर्नेल गल करिये ता शैद ही कोई जेहा जर्नेल होवे जिस नो इनिया अकड़ां दा समना करना पेया होवे जिन्या दा दिशमेश पिता नो करना पेया दबे कुछले लोका नो जथे बंद करके फाज बनाई ते उस फाज नाल समे दी सबतों वड़ी ताकत नाल टाकरा करने दे काबल बना के जित प्रापत की देंडिंग उस समे शिखा दिया सब जितान दा कारण गुरु जी दि सोल जी होई अगवाई ही सी डंडिंग के निंगम लेखदा है जिस स्यानप नाल किलियां दी उसारी कीती ओही उना गुरु जी नू जर्नेल सथापते करने ले काफी है डंडिंग अनंद पुर दी पंजवी लड़ाई समय आपने जिस्तरा रंग जेब दी पेज्जी होई फौज अते पहाडियां दी फौज नाल आठ महीने ताकरा कीता अते रसद पानी दी अनहोंद अते बमारियां दे बाव जूद पुख पाने सिंगा दे होसले बुलान्द रखे गुरु पात्षा वर्गा जर्नैल कर सक्दा सी डंडिंग चमकार दे लड़ाई समें ठके हारे सिंगानू लखा दे फौज नाल बढ़ोन दे करामात वी आप वर जर्नैल कर सक्दा सी डंडिंग मेकलफ ने बोहत ही सुनदर लिख्या है से खें गुरुआं तो पहला दुनियादे के से भी जर्णेल ने उन आदमियां नो जथे बंदे बंदे दा ख्याल तक नहीं सी किता जिननो जनम तो ही दुरें दुरें किता जंदा सी पर इस गुरु गोबंद सेंग ने उनना विच ऐसी शक्ती परी के ओ योदे होके निबडे ते फिर योदे भी ऐसे जिन्ना दी द्रडता दलेरी ते वफादारी नो आगू ने कदे मयूस ना कीता डंडी गुरु गोबंद सेंग पारते दिया उनना कोज महान हस्तिया विच्चों हन जिन्ना दी शक्षियत सदीमी है डंडी उनना ने पारते दे इतिहास वेच नमिया ताक्तानू जनम दिता डंडी उननने हारिया हुन्या शिरणिया वेच नमे जीवन ते नमी शक्ती शाली कौम बनाई डंडी ओ लोक जो पहला नीच ते आप वित्तर समझे जान्दे सन ते दुरकारे जान्दे सन होन सुनमान जान लगप डंडी गाडन कहनदा है के गुरू गोबिंद सेंग ने आप हुद्रे लोकानों संजम वेच लियांदा उनना वेच तार्म के पाव परे योदे बनाए डंडी सिख तर्म सबतों नवीन ते नवेकला तर्म है डंडी ए तर्म नरोल तर्म के रोरितां तक ही सीमत नहीं सगों इस वेच संसार वेच रेंदियां ग्रस्थी जीवन पोगदियां सफल सखामा जीवन जियोन दे जाच वी दसी गई है डंडी ए संसार ले एक नवेकले ते इनकलाबी फिलास्फी है डंडी गुरु नानक सहब वलो दरसाए अते शिरी गुरु ग्रंथ सहब वेच दर्ज इस फल सफे नो जेकर सारे संसार वेच परचारया अते परसारया जानदा है ता संसार दी नुहार ही वक्री होनी सी डंडी हार पासे फैली नफरत दी बदबू बदले दी पावना अते होमे दी आग ने दूर हो जाना सी ते लुकाई ने सुच्ची किरत कर दिया उसनु वंड शकदिया ते परमातमा दे पर वेच जियोंदिया एस संसार नुही सुवर्ग दा रूप देना सी डंडी शिरी गुरु ग्रंथ सहब वेच दरसाई जीवन जाच दा गुरु जी दे पैरोकारां वल्लों परचार अते पसार करना ता दूर रहा सगों आप ही एसे तों दूर रहे हने डंडी निर्मल जीवन ही सिख दा मुडला तर्म है सिखी वेच सारे तार्मिक कर्म कंडा दा खंडन कीता गया है अते वाही गुरु दे हुकम उन सारे जीवन जयोन दा अदेश है डंडी काम करोद लोब मों हंकार नों काबू वेच रख दिया होया वैर वरोद तों नरलेप सची सुची जिंदगी जयोन दा नाम ही सिखी है डंडी पर बदकिस्मती नाल सिखांदी बोगिंती इस जीवन जाच तों बेमुख हो रही है डंडी चिरी गुरु गरंथ सहब दे हुकम नो मन के उन सारे जीवन जयोन दे था शिखाने गुरु गरंथ सहब दे पूजा करने शुरू कर दिती है डंडी सिखी वेच कर्म नो महांता बक्षी गई है डंडी पराप्तिया ले कर्मा दी लोड है डंडी पारें सिखाने सचे ते सुचे करमातों बे मुखें होके गुरु ग्रंथ सहब गुरुवां दियां मूर्तियां उन्ना दि शो प्रापत गुरता मातों ही मंगां मंगणियां शुरू कारें दितियां हन डंडिं शिरी गुरु ग्रंथ सहब दा सतकार करना हर एक दा पहला फर्ज है पारें ये फर्ज केवल मथा टेकन तक ही सीमत नहीं होना चहिदा सगों गुरुदे शब्दानों मन वेच विसाके उन्ना उन्सार जीवन जियोन नाल ही अमली रूप वेच सिख बनयां जा सकदा है रंडि गुरु जी ता जीवन वेच परापतियां दा रा दरसों दे हन परापतियां ता उस रा उते तुरियां ही परापत हो सकदियां हन रंडि अपने गुरु दे बचना नालों सिखा दे सांज टौटे रही है रंडि बहुत काटें सिख गुरु ग्रंथ सहब जी दे पाठ कर दे हन डंडी कोज आतम विश्वाश दी काट तें कोज तारमक आगुवां वल्लों पाए डर कारन असी गुरुजी दा पाठ करन तोंच जिक दे हन डंडी पड़े लिखे परवार जड़े आप पाठ कर सक दे हन डंडी